छंद चवालीस। यह काम काला नाग है। काम, कामना, चाहना, इच्छा, काम काम वासना, काम भोग। सुख ध्यास इसकी मात है और मोह इसका है पिता। पीकर रजोगुण दूध को बढ़ता जहर इसका निता। पाँचों विषय हैं बंधु इसके, मित्र इसका राग है। पाकर सहायक बाढ़ता यह काम काला नाग है। इस प्रसंग में काम का मुख्य अर्थ है काम वासना, नर नारी का संबंध। ये काम वासना उत्पन्न कैसे होती है? शुरुआत सुख ध्यास, सुख का अध्यास। पुरुष के मन में गहराई से यह भाव गड़ा हुआ है, स्त्री शरीर में सुख है। स्त्री के मन में गहराई से यह भाव गड़ा हुआ है, पुरुष के शरीर में सुख है। इस यह काम क्रिया सुख का घर है, सुख का केंद्र है। बस इसी भावना से एक काम वासना उत्पन्न होती है। मोह इसका है पिता और इसका पिता जनक मोह। यहाँ मोह से तात्पर्य है अपने शरीर के लिए मोह, शरीर बुद्धि। फिर पुरुष है तो स्त्री शरीर के प्रति मोह होता है, आसक्ति होती है उधर। स्त्री है तो पुरुष शरीर के प्रति मोह होता है। मूल में है सुख अध्यास, सुख का अध्यास। और इसके बाद फिर मोह, आसक्त। इन्हीं दोनों से एक काम वासना उत्पन्न होती है। पीकर रजोगुण दूध को बढ़ता जहर इसका निता। रजोगुण, शरीर का बना ठना श्रृंगार, बाहरी चमक दमक। जितना बाहरी चमक दमक में शरीर बना ठना में आदमी पड़ेगा, उतना काम वासना पुष्ट होती जाएगी। ऐसा नहीं है कि जो गरीब लोग हैं, थोड़े से हम रहते हैं, उनके अंदर काम बात नहीं होते। जहाँ है वो ढंग से बना उठा रजोगुनी वृत्ति। रजोगुणी वृत्ति सदैव विषयों में सुख खोजती है, वो सुख मानती। रजोगुण का अर्थ ही है सुख की चाहना, वो भी विषयों से। और इसके मूल में फिर रजोगुण से रजो रागात्मकम विद्धि, ये कहा गया गीता में। रजो रागात्मकम विद्धि तृष्णा संग समुद्भवम। रजोगुण का अर्थ ये होता है राग, रजो, राग से ये रजोगुण बढ़ता है। जितना रजोगुण बढ़ेगा, उतना विषयों में सुख का भ्रम। परिणाम में तृष्णा आसक्त। तो रजोगुण का दूध पी पी करके ये काम वासना का जहर और रोज बढ़ता जाता है। जैसे सांप को दूध पिलाने से उसका जहर बढ़ता जाता है, कहा जाता है। ऐसे ही बाहरी चमक दमक रजोगुण वृत्ति में मन जितना डूबा होगा, काम वासना उतनी अधिक पुष्ट होती चली जाएगी। पाँचों विषय हैं बंधु इसके। पाँचों विषय शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, इसके बंधु हैं, सहायक। आँख से देख करके रूप, आँख से हम रूप देखते हैं। पुरुष ने स्त्री का रूप देखा, स्त्री ने पुरुष का रूप देखा, बस मुहा गए, काम की बात ना है। शब्द एक दूसरे के परस्पर शब्द सुन लिए, वो भी रागात्मक, वासनात्मक शब्द सुन लिए, बस अब उसी में हो रहा है। उत्तेजना पूर्वक गंध, स्वाद, ये कहा जाता है कि जो व्यक्ति जितना रस लंपट होगा, वह व्यक्ति उतना काम लंपट होगा। जिह्वा और शिश्न का संबंध बताया जाता है। सभी लोगों ने जो चिंतक हैं, उन सब का ये अनुभव। जो अपनी जिह्वा स्वाद पर संयम नहीं कर सकता, वो अपनी काम वासना पर संयम नहीं कर सकता। तो पाँचों विषय शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, इस काम वासना के सहायक। यदि काम वासना पर संयम करना है तो देखने में, सुनने में, चखने में, सूंघने में, स्पर्श करने में संयम रखना होगा। और जो इन पर संयम नहीं कर सकता है, वह काम वासना पर भी संयम नहीं रख सकता है। मित्र इसका राग है और राग इसका मित्र है। अनुकूलता के प्रति राग करते चले जाना। पाकर सहायक वार्ता या काम पालन आगे, इन सब का सहयोग पा करके ये काम की वासना उत्तरोत्तर बढ़ती चली जाती है। काम भयंकर काला नाग। नाग किसी को काट ले तो उसकी मौत हो जाए। लेकिन एक काम वासना के काटने से तो आदमी जन्म जन्मांतरों तक भटकता रहता। आध्यात्मिक मौत, शरीर की मौत तो जब हो तब हो, एक काम के वासना तो बराबर आध्यात्मिक मौत करती रहती है। लेकिन ये सबको बहुत प्रिय है। स्मरण ही फूंकारते विष व्यापता है देह में, तब भामनी भवकूप के दिन रैन जलता नेह में। है काम कीचड़ बोलता निस्दिन खिलाता डांग है, भट्ठी जलाता चित्त में यह काम काला नाग है। जैसे ही काम भावना स्त्री पुरुष संबंध का स्मरण हुआ, बस इसका विष व्यापने लग जाता है। जैसे कोई भयंकर जहरीला सांप हो, जैसे छुओ एकदम फूंकारता, फनखार कर काट कर खड़ा हो जाता है, फूंकारने लगता है। बस जैसे ही इसके स्मरण हुआ, आदमी चुपचाप बैठा है शांत, मन में ऐसे घूमते घुमाते कर चिंतन करते करते काम वासना का, का चिंतन हो गया, अब आदमी एकदम व्याकुल विष चढ़ गए। स्मरण करते ही ये फूंकारने लगता है, बस तन मन सब में इसका जहर व्याप्त। फिर अब पुरुष है तो स्त्री चाहना, कैसे स्त्री मिले, कैसे उसका संबंध हो। स्त्री है तो पुरुष की चाहना, खाली पुरुष के मन में ही काम वासना उत्पन्न होती, स्त्री के मन में नहीं, ऐसा तो है नहीं। काम की वासना आई तो अब विचार निघड़ को देखने, उससे मिलने, उससे भोग करने का भाव खड़ा हुआ। दिन रैन जलता नेह में, अब परस्पर दूसरे की आसक्ति की आग में दोनों जलते रहते हैं। <coughs> है काम कीचड़ बोरता, यह काम की वासना काम भोग के कीचड़ में में जीव को डुबाता रहता। और अधिक बढ़ गया तब निस्दिन खिलाता डांग है, डांग डंडा मार लाठी, अनेक अर्थ हैं। और इसके ज़्यादा बढ़ गया तो बाहर से भी डंडा खाना पड़ता है आदमी को, नहीं तो अंदर तो मन ही डंडा लगाता रहता है। जितना काम भोग में आदमी डूबेगा उतना उसका मन पीड़ित रहेगा, व्याकुल।
भोग का डंडा, तमाम प्रकार से दुनिया भर के बोझ का डंडा, ये काम की वासना मारती रहती लोगों को। बाहर भीतर दोनों से आदमी पतित, भट्टी जलाता चित्त में, रात दिन फिर ये भट्टी तृष्णा आसक्ति की भट्टी ये जलाता रहता है। अधिक भोगी आदमी का चित्त रात दिन जलता रहेगा, सब समय उसके मन में कामनी का स्मरण। अधिक भोगी आदमी है, काम लंपट, तो नारी मात्र उसे कामनी की दृष्टि में दिखाई पड़ता है। तो तृष्णा आसक्ति की भट्टी, भोग की भट्टी रात दिन चित्त में ये जलाता रहता। इसलिए ये काम भयंकर काला नाग। यह आठ अंगों से सुशोभित भासता सब जीव के, हा सर्प को सुख मानकर कैसे बचे विष पीव के। सब हंस रहने स्थिति की बेगी पड़ता खांग है, सब आपदा का मूल बस यह काम काला नाग है। यह काम इसके आठ अंग, स्मरण, प्रेक्षण, केली, गुह्य भाषण, अध्यवसाय, क्रिया, ये सब इसके हैं। आठ अंग से सुशोभित। एक ही अंग है स्मरण कर लो बस। स्मरण का अर्थ क्या है? पूर्व में हुए भोग क्रिया की स्मरण। पुरुष है तो स्त्री का स्मरण, स्त्री के अंग विशेष का स्मरण, कहीं ऐसे दृश्य देखे हुए है उत्तेजनापूर्वक दृश्य, उसका स्मरण। प्रेक्षण भावनापूर्वक स्त्रियों तरफ देखना या पुरुषों तरफ देखना, केली परस्पर हंसी मजाक करना, छिप करके एक दूसरे से बात करना, ऐसी चर्चा कीर्तन, ऐसी चर्चा करना जिससे वासना की वृद्धि हो, वही कीर्तन है। फिर उसके लिए पाने के लिए प्रयत्न, अध्यवसाय और क्रिया, काम भोग क्रिया। तो आठ अंग इसके हैं। ये आठों अंगों से युक्त सब जीव के मन में है।
जो ज्ञान विवेक विचार का सहारा लेकर के रहता है, वो इससे बचता है। थोड़ा सा गाफिल हो जाए, मन फिर उसी तरफ़ दौड़ने लग जाता। थोड़ा सा गाफिल हो जाए, फिर मन उसी की चर्चा में पड़ जाता। कोई आदमी सांपों को बड़ा प्रिय माने, विषधर सर्प को लपेटे रहे और चाहे कि इसके जहर से मैं अपने को बचा करके रखूँ, कैसे होगा? सांप से वैसे ही दूर रहा जाता है और कोई सांप के बीच में ही रहकर खेल रहा है, वो विषधर सर्प। तो सांपों के खेल में सुख मान करके कोई आदमी उसके जहर से कैसे बच सकता है? ऐसे ही जो काम क्रिया के स्मरण में, उसकी चर्चा करने में, स्त्री पुरुष से मिल, अकेले में मिल करके, छिप करके बात करने में आनंद मानता है, उनको देखने में आनंद मानता है, वो काम वासना के जहर से बचेगा कैसे? ऐसे स्मरण करता रहे और सोचे कि हम काम वासना से अपने को बचा करके रखें, कैसे होगा? सब हंस रहने स्थिति की वेगी परता खांग है। मन काम वासना के स्मरण में डूबा हुआ है, यह स्वरूप से आदमी क्रिया कर रहा है तो हो गया क्या? जितनी हंस रहनी है, संयम, सद्गुण, सदाचार, त्याग, वैराग, जिनसे जी सब प्रकार से अपने आप को दुखों से बचा सकता है, कल्याण की रहनी। काम के वासना आते ही बेगी पड़ता खांग है, उनकी तुरंत त्रुटि पड़ जाती, काम वे नष्ट हो जाते। खांग का अर्थ तो है त्रुटि, कमी। जैसे ही काम वासना का स्मरण हुआ, ऐसी चर्चा हुई, ऐसी क्रिया हुई, सारे सद्गुण सदाचार तुरंत उसी समय नष्ट हो जाते हैं। सब आपदा का मूल, सारी विपत्ति का मूल काम की वासना। जी स्वतंत्र पैदा होता है अबोध, शिशुपन में भी, बालपन में भी बहुत कुछ सरलता, निश्चिंतता, प्रसन्नता है मन में। किशोर हुआ, तरुण हुआ, विजाति हेठ के प्रति आकर्षण। जैसे तरुण है, युवक है, स्वतंत्र है, लिख रहा है, पढ़ रहा है, नौकरी कर रहा है, काम धंधा कर रहा है, ऐसे स्वतंत्रता पूर्वक जीवन जी ले कौन विपत्ति है? कोई चिंता नहीं, भय नहीं, अकेला है। लेकिन युवक को युवती शरीर में आकर्षण होता है, सुख का भ्रम। युवती को युवक शरीर में सुख आकर्षण होता है, सुख का भ्रम। और फिर दोनों विवाह के बंधन में बंधे और फिर कितनी विपत्ति शुरू हो गई। फिर एक दूसरे के मन को संभालना, एक दूसरे को खुश रखने की चेष्टा, विपरीत न होने पाए, छोड़कर न चले जाए, ये भय, चिंता, बाल बच्चे हो गए, अब उनके लिए चिंता, पूरे चिंता और भय का बोझा पहाड़ सिर पर लद जाता है आदमी के। स्वतंत्र मनुष्य परतंत्र होकर के भी जीवन जीना होता है। अभी भी बात है कि सभी लोग पूरा जीवन संयमित होकर के जी नहीं सकते, रह नहीं सकते, इसलिए विवाह करके अपनी मर्यादा में रहते हैं। यहाँ तो बात है साधकों के लिए, कल्याणार्थियों के लिए, जो निश्चिंत होकर के जीना चाहते हैं, निर्भय, पूर्ण सुख, आत्मस्वस्थता, आत्मस्वतंत्रता का पूर्वक जीवन जीना चाहते हैं, उनके लिए बात है। सब आपदा का मूल बस ये काम की वासना, सारी आपदा, सारी विपत्ति का मूल केंद्र। इससे अपने को बचा लिए, सब विपत्ति से अपने आप को बचा लिए। दुत्कार वो फटकार फांसी जेल की नौबत पड़े, होए प्रतिष्ठा भंग सब संसार जन उसको तड़े। फिर चार खानी रहट झूला दुख नित का लाग है, सब जीव को सुख भासता पर काम काला नाग है। इसकी अधिकता हो गई, तब दुत्कार, फटकार, जेल, फांसी सबकी नौबत आ जाती है। फिर क्योंकि आदमी मर्यादा विहीन काम करने लग जाता है। पति पत्नी ही है, वैवाहिक जीवन है, पति पत्नी है, लेकिन उसमें पुरुष या स्त्री, पति या पत्नी का मन पर पुरुष या पर स्त्री में है, लग गया। अब पति पत्नी की हत्या करवा देता है, पत्नी पति की हत्या करवा देती है। और कैसे कैसे क्या क्या, अब आजकल तो और बढ़ गया है ये। व्यभिचार में पड़ गया, पकड़ा गया, सामाजिक अपमान, मार पीट, हुए प्रतिष्ठा भंग, सब सब प्रतिष्ठा भंग हो जाती, सामाजिक मर्यादा, समाज में जो प्रतिष्ठा रहती सब खत्म। संसार जन उसको तड़े, फिर सामान्य आदमी है वो भी उसको ऊपर मखौल उड़ाता है, हंसी उड़ाता है। ये सोचना चाहिए। और खास करके चाहे गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो, विरक्तों को तो सोचना चाहिए। आज लोग हमें साधु मानते हैं, महात्मा मानते हैं, और साधु महात्मा मान करके लोग हमें पूजा, हमारी पूजा करते हैं, प्रतिष्ठा देते हैं, आरती वंदना करते हैं, हाथ जोड़कर खड़े रहते हैं, आदर सत्कार सब करते हैं। यदि मैं किसी स्त्री के चक्कर में पड़ गया तो आज जो मेरे पूजा मान सत्कार कर रहा है वही आदमी सीधे मुंह बात भी नहीं करेगा। जिस आदमी की बोलने की भी सहूर नहीं है वही आदमी फिर व्यंग करेगा। लेकिन कितने लोग साधु वेश पहन करके भी विजाति घट के चक्कर में पड़ जाते हैं, मोह को बना ली। तो दुत्कार वो फटकार फांसी जेल की नौबत पड़े, होवे प्रतिष्ठा भंग सब संसार जन को चढ़े, चाहे साधु हो चाहे गृहस्थ, जो इसके चक्कर में पड़ा उसके हर प्रकार से दुत्कार फटकार जेल मार पीट फांसी ये सब सहन करना पड़ता है। समाज उसकी प्रतिष्ठा भंग। जो रात दिन उसमें पड़ा हुआ है वह आदमी भी व्यंग करने लगता है। फिर हर जगह तिरस्कार, फिर चार खानी रहट झूला, दुख नित का लाग है। और परिणाम में क्या हुआ? चारों खानियों का रहट है, है उसमें फिर बस एक के बाद एक आना जाना। चौरासी के झूले में पढ़ करके नित्य दुख पर दुख का भोग। कौन दुख से बच सका इस इसमें पढ़ करके? लेकिन ऐसा होते हुए भी सब जीव को सुख भासता, सभी जीव को यह सुखद जान पड़ता है। लगता है कि यही सारे सुखों का केंद्र, सबसे बड़ा सुख आदमी ने इस काम भोग को ही माना है। और सुख और भोग की आसक्ति तो खत्म हो जाती है, लेकिन इसकी आसक्ति मिटना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसी से ही शरीर का निर्माण हुआ है। काम वासना पढ़ करके स्त्री पुरुष का परस्पर संबंध होता है, उसी से जी शरीर धारण करता है। काम वासना से ही शरीर का निर्माण है, इसलिए इसकी आसक्ति का मिटना कठिन हो जाता है। लेकिन क्यों? असावधानी, सुख का भ्रम। इसके पीछे सारी दुर्दशा सहन करते हुए भी इसमें सुख का भ्रम बना रहता है और इसीलिए आदमी इसका त्याग नहीं कर पाता। लेकिन है ये काम भयंकर काला नाग। अष्टांग कामासक्त जिनकी पूर्णता से नष्ट है, निज रूप यकरस स्थिति दुख देह नित स्पष्ट है। जिनके हृदय से काम का स्नेह टूटा ताग है, वे धन्य शाहनशाह विजी विश्व में बड़ भाग है। जिनके मन से आठों अंग सहित काम वासना पूरी तरह से नष्ट हो चुकी है, रंच मात्र भी जिसके मन में काम की आसक्ति नहीं है, निज रूप एक रस स्थिति दुख देह नित स्पष्ट है। और जिसके मन में शरीर और काम भोग के प्रति हमेशा साफ साफ दुख ही दुख दिखाई पड़ता है, निज रूप एक रस स्थिति और कामासक्ति मिट जाने से जिनका अपने आप में एक रस स्थिति बन चुकी है, जिनके हृदय से काम का स्नेह टूटा ताग है और जिनके मन से काम का राग पूरी तरह से टूट चुका है, समाप्त। अब रंच मात्र भी काम की वासना नहीं है, उसमें सुख की प्रीता नहीं है। वे धन्य शाहनशाह है, वे ऐसे पुरुष धन्य हैं, वही शाहनशाह। श्री पूरन साहब ने कहा, तिनको चरणोदक सहित तिनको महाप्रसाद, तिनको दस संन्यास है जिनकी मिटी उपाध। ये उपाधि क्या सबसे बड़ी उपाधि तो यही है, काम की वासना, काम भोग। एक ये उपाधि मिट जाए तो अन्य उपाधियां मिटने में कोई बहुत कठिनाई नहीं होगी।
तिनको बंदत हैं सबे सुर नर मुनि और भूप, जिनके दृढ़ वैराग्य और मिटा राग तम को। जिनके मन में दृढ़ वैराग्य है, राग मोह की अंधियारी मिट चुकी है, सुर नर मुनि सब उसकी वंदना करते हैं। और साहब ने कहा, जिन गए जीता काम को सोई ज्ञानी, और जिन गए जीता काम को सोई ज्ञानी सोई सिद्ध, नहीं तो थोथी बात है घर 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 असिद्ध। जिन्होंने इसको जीत लिया वही ज्ञानी वही सिद्ध, नहीं तो फिर घर घर ऐसे ही घूमना पड़ रहा। तो साहब कहते हैं वे धन्य साहन जिनके मन से आठों अंग सहित काम की वासना पूरी तरह से नष्ट हो चुकी है, दुख और देह और देह भोग में नित्य स्पष्ट रूप से साफ साफ जिनको दुख ही दुख दिखाई पड़ता है, काम का स्नेह जिनके मन से पूरी तरह टूट चुका है और एक रस अपने आप में जिनकी स्थिति बनी है, वे धन्य हैं, वे ही साहनशाह हैं। बीजी विश्व में बड़भाग, वो विश्व विजयी, वो सबसे बड़ा सौभाग्यशाली, क्योंकि उसका दुख खत्म हो चुका, सब तरफ से वो दुख मुक्त हो गए। अब उनके मन में, उनके जीवन में कहीं दुख रह ही नहीं गया। आत्मविजयी हो, काम विजयी ही मानो आत्म आत्मविजयी है। और जिनको साहनशाह कहा जाता है वो तो बेचारे दीन, लाचार, मलिन भोग में डूबे रहे। जितना हृदय में काम है त्यों मोह वृद्धि जानिए, पुण्य मोह से चंचल हृदय तब स्थिति की मिठानी है। स्थिति बिना जीवन गया फिर वेश धर कर लाभ क्या, आशा जगत की ना मिटी वृत्त तृप्ति नहीं फिर काब खाब क्या। मन में जितने काम की भावना रहती है, काम वासना, चाहना, इच्छा, अन्य चीज की कामना, चाहे जैसी कामना हो जाए, जितना जितना हृदय में काम उतने उतने मोह की वृद्धि। काम ही ना हो, चाहना ना हो तो मोह क्यों बढ़ेगा? जब मोह आया तब चंचल हृदय, मन चंचल हो गया। जितनी ज़्यादा कामना उतने ज़्यादा मोह, और जितना ज़्यादा मोह उतनी अधिक चंचलता। और जब चंचलता है तब स्थिरता कहाँ होगी? न शरीर में स्थिरता होगी, न मन में स्थिरता होगी, ज्ञान में स्थिरता होगी तो बातें दूर है।
कामना के वशीभूत आदमी कहीं एक क्षण बैठना जानता ही नहीं, उसके जीवन में वो में सौभाग्य है ही नहीं। रात दिन जिसके मन में में कामना की आग लगी है, वो स्थिर कैसे होगा? शरीर स्थिर रहेगा तो मन स्थिर नहीं रहेगा, हमेशा दौड़ता रहेगा, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, ऐसा भोग नहीं मिला, वैसा भोग नहीं मिला, इस भोग में सुख है, उस भोग में सुख है, तो स्थिरता कहाँ होगी? हर समय चंचलता चंचलता, और चं, जब चंचलता ही है, स्थिरता कहीं है नहीं, शांति कहाँ है नहीं, तो सुख कहाँ है? सुख की चाहना वैसी कामना होती है, लेकिन जिस सुख की चाहना होती है वो सुख भी कहाँ मिल पाता है? स्थिति बिना जीवन गया, और जब स्थिति ही नहीं है, कहीं जीवन में शांति नहीं है, तब तो फिर जीवन ही बेकार गया। वेश धर कर लाभ का, फिर साधु का वेश पहनने से लाभ क्या हुआ, क्या फायदा हुआ? जिस स्थिति के लिए, जिस शांति के लिए, जिस शाश्वत सुख के लिए साधु मार्ग में आए, साधु का कपड़ा पहने, और वही स्थिति नहीं मिली, वो स्थिरता नहीं आई, मन अभी के वही वैसे के वैसे चंचल है, उद्विग्न, कामनाधीन, फिर साधु का कपड़ा पहनने से मतलब क्या हुआ? आशा जगत की ना मिटी, तृप्ति नहीं, फिर खाब क्या? कोई आदमी भोजन करता जाए और पेट भरे ही ना, तृप्ति हो ही ना, तो खाने का मतलब क्या हुआ? आदमी खाता क्यों है? कि खाने से पेट भरेगा, तृप्ति मिलेगी, इसलिए तो खा रहा है। लेकिन खाता गया है, खाता जा रहा, खाता जा रहा है, अब पेट भर ही नहीं रहा है, तृप्ति हो ही नहीं रही है, तो मतलब क्या हो खाने से? इसी प्रकार से यदि संसार की आशा नहीं मिटी, अभी संसार में सुख पाने की आशा है, तो फिर साधु वेश पहनने का अर्थ क्या हुआ? साधना करने का, सत्संग करने का मतलब क्या हुआ? सत्संग, स्वाध्याय, संयम, साधना जो कुछ करते हैं उस सब का फल मिलना होना चाहिए। सारी आशा मिट करके मन का तृप्त हो जाना, संतुष्ट, पूर्ण काम हो जाना। और ये नहीं हुआ, दुनिया के भोग मिल गए, प्रतिष्ठा मिल गई, महंती मिल गई, धनेश्वर्य मिल गया, अब मन तृप्त नहीं हुआ, तो फिर बाकी मिलने का मतलब क्या हुआ और साधु वेश पहनने का अर्थ क्या हुआ? यदि साधु तृप्त नहीं है, यदि साधु संतुष्ट नहीं है, तो फिर गृहस्थों से आशा कैसे करें हम?
कैसे कहते हैं कि, कि वहाँ शांति मिलेगी? आदर्श तो साधुक होना चाहिए ना। आशा जगत की ना मिटी तृप्ति नहीं फिर खाब क्या, संसार की आशा नहीं मिट रही है। तो फिर ये ज्ञान वैराग कथन करने का मतलब क्या होता है? सबको मतलब है मन का तृप्त हो जाना, शांत संतुष्ट हो जाना। जैसे भोजन का अर्थ है पेट भर जाना, भोजन की पेट नहीं भरा मतलब कुछ नहीं हुआ। ऐसे ही साधु वेद पहन लिए, सत्संग भी करते हैं, साधना भी कर रहे हैं, लेकिन आशा मिट नहीं रही है। आशा के बाद बन कर मन चंचल हुआ है, तो साधु वेश पहनने का, ज्ञान कथन करने का अर्थ क्या होता है फिर? सब बेकार गया, फिर तो दूसरे को, अपने को दूसरे को धोखा देना हो गया। लानत महाधिक्कार है वैराग्य पथ फिर कामना, सुख सर्प को पहचान कर फिर चाहना में पाग में रामना। जलते हुए संसार से फिर मोह में नित पाग है, हम मूर्ख मन नहीं जानता यह काम काला नाग है। वैराग्य का पद लिया, माता पिता घर द्वार नाते रिश्तेदार सबको छोड़ करके वैराग मार्ग में, साधु मार्ग में आए। और यहाँ आने के बाद भी, भी तमाम प्रकार की कामना में डूब गए। काम वासना तो है भी में मन डूबा हुआ है और अन्य कामना मन डूबा हुआ है। प्रतिष्ठा की कामना है, पुजाई की कामना है, गुरुवाई की कामना है, मठ महंती की कामना है, लोग हमें अच्छा माने बड़ा माने ये कामना है, तो तो महाधिक्कार है, लानत, सब व्यर्थ। वैराग्य पद फिर कामना, वैराग का पद लेना फिर कामना में डूबना, लानत करना, लानत मलामत, धिक्कारना, सब धिक्कार है, फिर सब बेकार हुआ। सुख सर्प को पहचान कर फिर चाहना में रामना। जब ये बात आ गई, समझ में आ गई कि एक कामना बाहर से बहुत कोमल लेकिन सर्प के समान विषधर, नहीं पहचानते थे, नहीं जानते थे, समझ नहीं थी, तब तो कोई बात नहीं, आदमी उसी में लगा ही है, अनजान में है आदमी, समझ नहीं है, स्थूल बुद्धि है, तो उनकी बात अलग है, उसी में बुद्धि उनकी स्थिर, उसे अधिक समझ नहीं सकते। लेकिन जानते बुझते हुए भी उसी उसी में फिर चाहना में रहना, वही वही चाहना में रम जाना। इसलिए सदगुरु कबीर ने कहा कि जान बुझ जो कपट करो से तो ही असंबंध न कोई। ये तो जानबूझ करके कपट करना है, जानबूझ करके अपने पैर में कुल्हाड़ी मारना हुआ। पहचान लिए, जान लिए कि सांप है, विषधर है, और फिर भी उसी में सुख मार रहे हैं, उसको गले में लपेट रहे हैं, तो इससे बड़ी मूर्खता और क्या होगी। यही मूर्खता हम यदि करते हैं, यदि सांसारिक भोगों की चाहना में मन डूबा हुआ है तो जलते हुए संसार से फिर मोह में नित पाग है। अनादिकाल से संसार में जलते हुए आए हैं, लेकिन फिर फिर वही मोह में पाग रहे हैं, उसी मोह में आसक्त हो रहे हैं, वही दुनियादारी में आसक्त। जिस मोह के कारण, जिस राग, जिस काम की वासना के वश होकर के अनादिकाल से संसार के दावानल में जलते आए हैं, आज फिर उसी मोह में आसक्त, उसी काम भोग में आसक्त, उसी दुनियादारी में आसक्त, तो क्या धिक्कारने योग्य बात नहीं है? हाँ, मूर्ख मन नहीं जानता यह काम काला नाग है। ये मूर्ख मन कैसे, इसको कितना कहा जाए, सब कुछ समझते हुए भी नहीं समझ रहा है कि ये काम काला नाग है, भयंकर विषधर। रिपुकाम को संहारना और मोह जड़ से ढावना, पुण्य नाश करना, मान मर्यादा बढ़ावा भावना, दुख दृष्टि वो वैराग्य स्थिति, क्या ये मूली साग है, होकर सजग दिन रैन लड़ना काम काला नाग है। इस काम वासना को ही सबसे बड़ा शत्रु मार जान करके इसी को संहारना है, इसी को नष्ट करना, इसी को मारना है। और मोह जड़ से ढावना, और मोह को जड़ मूल से खोद करके बहा देना है, उखाड़ कर फेंक देना। फिर नाश करना, मान मर्यादा बढ़ावा भावना, फिर मान मर्यादा प्रतिष्ठा, पुजाई गुरुवाई की जो भावना है, इस भावना का नाश करना है। लौकिक कामना नहीं रह गई, स्थूल काम भोग की वासना नहीं रह गई, लेकिन पूजापा की कामना है। लोग हमें बड़े गुरु माने, हमें साधु माने, हमें महात्मा माने, ये कामना है। जहाँ जाएं लोग हमारी आरती वंदना करें, ये कामना, ये भी भयंकर काम वासना।
और स्त्री पुरुष संबंध काम वासना का तो लोग घृणित समझकर त्याग देते हैं, लेकिन यहाँ आने के बाद मन बढ़ाई की कामना में पड़ जाते हैं। इसलिए गुरु जी कहा करते थे, अक्सर ख्याल होगा सबको कि काम वासना से भी ज़्यादा भयंकर सम्मान की वासना है, पूजा की वासना होती है, इसका समझना बहुत कठिन होता है। तो काम वासना को सबसे बड़ा शत्रु मान जान करके इसी का ही संहार करना है और मोह को जड़मूल से उखाड़ करके फेंक देना है। इसके पश्चात मान बड़ाई पूज्यता की जो भावना है, इस भावना का नाश कर देना है। दुर्दृष्टि वो वैराग्य स्थिति, क्या ये मूली साग है? दुखदृष्टि, हर भोग में दुख की दृष्टि, हर जगह दोष दुख दर्शन करना और वैराग्य, सबसे उपराम, सबसे अनासक्त हो जाना और स्थिति सबसे मुड़ करके आत्मस्थित हो जाना। ये मूली साग नहीं है कि बस उखाड़ दो फेंक दो, कि मूली उखड़ है बस एक पकड़ो, बस उसे पकड़ो, उखाड़ करके फेंका दिए, ये ऐसा नहीं है। इसके लिए तो रात दिन सावधान होकर के लड़ना पड़ेगा। एक दिन बस विजय मिल गई तब आगे बस हम चाहे जैसे रहने में रहें, काम बन जाए, ऐसा नहीं है। इस मुड़ी साग मतलब ये सहज बात नहीं है। सब समय दुख दृष्टि करना, वैराग्य स्थिति करना, रात दिन जो सावधान रहेगा वही इससे बचा पाएगा अपने आप। इसलिए, इसलिए होकर सजग दिन रैन लड़ना काम काला नाग है। जब तक जीवन है तब तक लड़ाई है। लड़ाई से मतलब क्या है? सावधानी है। गलत चिंतन, गलत स्मरण, गलत क्रिया, गलत देखना सुनना, बस इसका त्याग कर दे, बस यही यही लड़ाई करना है, कोई और किसी से मारना थोड़े बाहर से। लड़ने का मतलब ये भी नहीं है कि बस आँख कान आदि पर सब पट्टी बांध लेना है, बस सावधानी रखना है, गलत चिंतन गलत स्मरण ना होने पाए, गलत दृश्य ना देखें, उधर मन ना दौड़े, बस यही लड़ना है रात दिन। जितनी सावधानी रहेगी उतने सब काम हमारा बनता चला जाएगा। सुख भावना का लक्ष्य जितना काम ही का अंग है, दुख भाव दृढ़ एकरस हुआ तब नष्ट जान अनंग है। जो काम को वश में किया भव सिंधु किन्न फलांग है, नहीं सर्वजग को डस लिया यह काम काला नाग है।
शरीर से लेकर के संसार तक के माने गए भोग और मान बढ़िया, मान बढ़ाई पूज्यता, जहाँ भी सुख की भावना है समझना चाहिए सब काम का, सब काम वासना का ही रूप है। कहीं गए, वहाँ के लोगों ने बड़ा मान सम्मान पूजा आदा पूजा किया, आदर सत्कार किया और हम खुश हो गए, तो समझना चाहिए हमारे मन में काम वासना है, अभी काम वासना मन में बनी हुई है। बढ़िया भोजन मिल गया, मन खुश हो गया, समझना चाहिए काम वासना भी मन में है। जहाँ जहाँ बाहर सुख की चाहना है किसी भी जगह, उस वो सब सुख की भावना काम वासना का ही रूप है, छिपा हुआ रूप। दुख भाव डेढ़ एक रस हुआ, लेकिन सब जगह दुख भाव, सब दुख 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 है। ये भाव जब एक रस हो गया, सुख भाव मिट गया पूरी तरह से, हर जगह दुख भाव, सब तरफ दुख ही दुख, दुख ही दुख, तब समझो नष्ट जान अनंग है। ये अनंग, अनंग काम, काम वासना, तब समझना चाहिए कि अब काम वासना नष्ट हो गई है। जब सब तरफ हर समय दुख दिखाई पड़े संसार में, तब जो काम को वश में किया, जिन्होंने इस काम वासना को वश में कर लिया, पूर्ण अंदर से निष्काम अकाम हो गया। भव सिंधु किन फलांगे, वह भवसागर को पार कर लिया, उसके लिए भवसागर समाप्त हो गए। नहीं सर्व जग को डस लिया, यह काम काला नाग है। नहीं तो फिर ये काम ऐसा काला नाग है जो पूरे संसार को डस रहा है। जो सावधान है, सब तरफ से मन को समेट लिया, निष्काम बना लिया मन, जो हर जगह दुख ही दुख देखता है, सुख की भावना मिट गई, तब वो भवसागर को पार लिया। और सुख भावना मिटी बनी हुई है मन में, इच्छा कामना का बस दौड़ रहा है, तो समझना चाहिए ये काम वासना भी डस रही है, काम का, काम रूपी काला नाग अभी हमें डस रहा है और सबको डस रहा है ये। नारी पुरुष की देह मिथ्या भूत दुख में बंद है, आसक्त इनमें राखना भटकाव है, भवधंधा है। अब काम अंधियारी मिटी, सुख नींद से मैं जाग है, मन में निरंतर अब हुआ यह काम काला नाग है। काम वासना का मुख्य आधार क्या है? स्त्री पुरुष का शरीर।
लेकिन है क्या ये? मिथ्याभूत, मिथ्या से उत्पन्न। जी के स्वरूप में शरीर तो है नहीं, मिट्टी पानी आग हवा में भी शरीर नहीं है, किसमें शरीर है? मिथ्याभूत है, एक कल्पना से खड़े हैं, लेकिन है वासना से निर्मित है। तो इसे समझना चाहिए कि स्त्री पुरुष का शरीर कल्पना वासना से निर्मित मिथ्या है। पहले था नहीं शरीर, आज नहीं है, और ये दुखमय है, दुख का रूप, और इसकी आसक्ति बंधन का कारण। तो इसलिए स्त्री पुरुष शरीर को मिथ्या से उत्पन्न समझना चाहिए, दुख रूप और बंधन रूप समझना चाहिए। आसक्ति इनमें रखना, इनमें कहीं आसक्त हो जाना, चाहे स्त्री के शरीर में आसक्त होना, चाहे पुरुष शरीर में आसक्त होना, ये भटकाव है। और इसी के पीछे संसार भर का धंधा जी के ऊपर लग जाता है, या फिर जन्म मरण का व्यापार ये चलता रहता है। आसक्ति ही जन्म मरण का मूल कारण, इसी के पीछे सारा भटकाव, <coughs> सारी उपाधि, सारी पीड़ा। आसक्ति मिट गई, बस सारा बंधन खत्म, भटकाव खत्म। आओ न जाओ मरो नहीं जीवो, साहेब मेट लगारी। सदगुरु कबीर ने कहा, साहेब ने उपदेश, सदगुरु ने उपदेश देकर के लगारी को, आसक्ति को मिटा दिया, इसलिए अब आना जाना जन्म मरना खत्म हो गया। आसक्ति है, कहीं भी आसक्ति है तो ये आना जाना जन्मना मरना का चक्कर चलता रहेगा। तो स्त्री पुरुष के शरीर में आसक्त हो जाना, ये भटक जाना है, और इसी के पीछे संसार का धंधा, जन्म मरण धंधा जी के माथे पड़ जाता है। यदि इससे बचना है तब करना क्या है? अब काम अंधियारी मिटी सुख नींद से मैं जाग है। सब तरफ दुख दृष्टि, अपने स्वरूप का चिंतन, स्त्री पुरुष के शरीर की वास्तविकता का बोध जब हो जाता है, तब स्त्री शरीर में या पुरुष शरीर में सुख है, ये जो नींद है, इस नींद से जीव जाग जाता है। समझ लिया कि किसी पुरुष शरीर में कहीं सुख नहीं है, सुख भ्रमवश लगता है, इसलिए अब काम की अंधियारी मिट गई, अब ज्ञान का प्रकाश हो गया। मन में निरंतर अब हुआ यह काम काला नाग है, इसलिए अब मन में यह भाव बराबर बन गया है कि ये काम ही काला नाग है। एक साधना मार्ग में चलना है। जिस काम के लिए इस मार्ग में आए हैं संत गुरुजनों की शरण में, वह काम करना है। तो हर साधक, हम सबको निरंतर अपने मन में यही भाव बना करके रखना है कि यह काम भयंकर काला नाग है, भयंकर विषधर। ये भाव जब बना रहेगा तब हमारा काम पूरा होगा। और जरा भी इसमें सुख की प्रीता आई, थोड़ा सा भी मन में मोह हुआ, तब फिर जिस काम के लिए आए वो काम तो होगा ही नहीं, उल्टी क्रिया हो जाएगी और फिर भवबंधन की पुष्ट। स्थूल रूप से काम भोग में नहीं पड़ा, लेकिन मन से है, मन में काम का चिंतन है, कोई साधु है, बराबर उसके मन में स्त्री का चिंतन चल रहा है, कोई साध्वी है, बराबर उसके मन में पुरुष का चिंतन चल रहा है, तो ये स्थूल त्याग काम नहीं आएगा। मन से त्याग जब हो, सुख भावना, स्त्री पुरुष शरीर में सुख है, यह भाव जब पूरी तरह से मिट जाए तब वो काम बनेगा जिस काम के लिए इस मार्ग में आए हैं और जो जीव का अंतिम काम है, जिस काम को कर लेने पर सब काम पूरा हो जाता है। इसलिए अब काम अंधियारी मिटी सुख नींद से मैं जाग है, मन में निरंतर अब हुआ यह काम काला नाग है। गुरु की कृपा से काम वासना की अंधियारी मिट गई, सुख नींद से जीव जाग गया। अब मन में निरंतर यह भाव बना हुआ है, ये काम काला नाग है। जब ऐसा हुआ बस सारा काम हमारा पूरा हो गया।